ओम शांति। आपका प्रश्न आया है कि ब्रह्मा कुमार को चमड़े के जूते पहनना, ढोलक आदि पर जो चमड़े का प्रयोग किया जाता है वो करना क्या पाप है? इस क्वेश्चन में ये भी साथ में अपने पूछा है कि चमड़े की वस्तुओं को यूज करना। पाप किसे कहते हैं, ये पहले बुद्धि में स्पष्ट हो जाए तो इसे समझना आसान होगा। ऐसे संकल्प, ऐसे बोल, ऐसे कर्म जिनसे मुझे स्वयं को या किसी भी आत्मा को, चाहे वो मनुष्य आत्मा है, चाहे पशु पक्षी आत्मा है, चाहे कोई भी आत्मा है, किसी भी आत्मा को दुख पहुंचता है, वो पाप कर्म। पाप कर्म करने वाला उसकी सजा भुगतता, करवाने वाला भी पापी होता है। करने वाला पापी है, दुख देने वाला पापी है, और जिसने दुख देने के लिए उकसाया वो भी पापी है। एक पशु की मृत्यु हो गई है, अब वो वेस्ट है, उस वेस्ट को यदि यूज किया गया तो आपने किसी को दुख नहीं दिया।
आपने उस चमड़े को प्राप्त करने के लिए उसका वध किया, उसे दुख पहुंचाया। आपने चमड़ा प्राप्त करने के लिए किसी को उकसाया, किसी को आर्थिक कोई भी कारण से कोई भी लालच दिया और उससे वो लिया, तो पाप के खाते में आता है। अब आपने विशेष चमड़े की बात की है मेरे साथ। चमड़ा अपने आप में, प्योर चमड़ा अपने आप में अशुद्ध है। उसे अपने जीवन में यूज करके उन अशुद्ध वस्तुओं को अपने साथ खाने पीने की चीजों में, क्योंकि आपने यदि जूते पहने उन्हें आप हाथ लगाएँगे, चलो फिर बाद में धो लेंगे। आपने यदि जो है ना क्या कहते हैं कोई बेल्ट के रूप में या पर्स के रूप में या किसी भी रूप में उनको यूज किया है, तो वो अशुद्धता आप देखिए कि बार बार उसको सैनिटाइज करो, अपने आप को ये करो, नहीं करेंगे तो आपके जीवन में आपके शरीर को वो किस प्रकार से अशुद्ध बनाती है या दुख के निमित्त बनती है। वो दुख देने के निमित्त आप स्वयं बनेंगे। ना केवल चमड़े के जूते, पर्स या किसी भी प्रकार का साधन, ढोलक, कुछ भी, कोई भी चीज आप यूज कर रहे हैं, खा रहे हैं, पहन रहे हैं या प्रयोग कर रहे हैं, जिनके कारण आप आत्मा को या आपके शरीर को दुख पहुँच रहा है, तो वो पाप है।
और अच्छी तरह से समझना हो तो प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें और विस्तार से समझें। यदि कोई प्रश्न है आपके पास तो 9213106986 पर व्हाट्सएप करें। आपके प्रश्न के इंतजार में आप सभी का जो भी प्रश्न उठे आप अवश्य भेजें।